अब हम पढ़ेंगे हॉस्पिटल हॉस्पिटल क्या होता है वो जगा जब हम बिमार होते हैं तो हमें रखा जाता है जब हम जादा बिमार होते हैं हॉस्पिटल में क्या होता है बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीजे होती हैं तो चलिए अब हम उस जगा के बारे में और जामिन करने के लिए कि हमें क्या हुआ है उसके लिए डॉक्टर होता है नेक्स नर्स क्या करती है हमारी केर करती है जब हम हॉस्पिटल में होते हैं हमें मैडिसिन टाइम पे देती है हमारा बीपी चेक करती है और भी हमारी चीजों का ध्यान रखते हैं गुलुकोस जब हम भ जाता है आफ्टर देन एक्जामिनेशन टेबल यह वो टेबल होती है जहां पर हमें लिटा कर हमें एक्जामिन किया जाता है देखा जाता है कि हमें क्या हुआ है आफ्टर देन ब्लड प्रेशर मशीन हमारे ब्लड के प्रेशर को नापने के लिए ब्लड प्रेशर मशीन होती देन पिल्स पिल्स मतलब दवाईया जब हम बीमार होते हैं तो हमें क्या खानी पड़ती है कड़वी कड़वी दवाईया देन बैंडेट चोट लखने पर जो पट्टी की जाती है उसे हम बैंडेट कहते हैं देन निडल सिरिंज मुझे तो बहुत धर लगता इंजेक्शन से निडल और सिरिंज ये निडल होती है और ये क्या होती है सिरिंज होती है जिससे हमें इंजेक्शन लगाया जाता है Now sling, sling क्या होता है, जब हमारे हाथ में चोट लग जाती है और डॉक्टर हमें मना करता है कि हाथ नहीं ही लाना, उसके लिए हमारे neck से hand में एक पटी बांदी जाती है, उसे हम sling कहते हैं देन, medical chart, देन, gauze, देन, stethoscope, से डॉक्टर हमें चेक करता है, इसे कानों में लगाते हैं और हमारी heart beat को सुनता है, कौन? डॉक्टर, देन, walker, जब हमारे पैर में चूट लग जाती है, तो हम किस की help से चलते हैं, हम walker की help से चलते हैं, आफ्टर देन, bandage, x-ray, अगर हमारे किसी body part की कोई bone तूट जाती है, तो उसके लिए डॉक्टर x-ray कराता है, देखे, इस प्यारे से बच्चे की पैर में चोट लगी है, तो डॉक्टर ने क्या कराया, उसका x-ray कराया, जिससे क्या पता चला, कि उसको कहां पर चोट लगी है, आफ्टर देन, wheelchair, जब हम चल नहीं पाते हमारे पैर में चोट लगी है, तो हम इस chair का use करते हैं बैठने के लिए, ये एक chair होती है और उसमें क्या लगे होते हैं, wheel लगे होते हैं, then patient, जो बिमार व्यक्ति होता है, उसे patient कहते हैं, then crush, crush मतलब बैसाखी, then thermometer, हमारे body के temperature को नापने के लिए हम thermometer का use करते हैं